ओम शांति। आज मैंने घर में बनाया schezwan Fry Rice बिना लहसुन प्याज के, जिसके लिए मैंने लिया है एक चम्मच अदरक, दो लाल मिर्च। कढ़ाई में तेल करेंगे गरम करेंगे और उसमें अदरक मिर्च डालेंगे, थोड़ी सी गोभी, हाफ शिमला मिर्च, हाँ दस से पंद्रह बीन्स का इस्तेमाल किया है, दो गाजर का इस्तेमाल किया है। इसको अच्छी तरह से थोड़ा हल्का भुनेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। उसके बाद पत्ता इसको फ्राई करने के बाद इसमें पत्ता गोभी मिलाएंगे। मैंने यहाँ एक कटोरी पत्ता गोभी का इस्तेमाल किया है। आप सब्जियाँ अपने मनपसंद अनुसार डाल सकते हैं। अब इसमें पहले से ही उबले हुए राइस को मैंने डाला है। एक चम्मच सोया सॉस का मैंने इस्तेमाल किया है। घर में मैंने शेजवान चटनी बनाया था, उसको मैं दो चम्मच इसमें डाल रही हूँ। आप अपने ज़रूरत ज़रूरत के अनुसार डाल सकते हैं। गोल मिर्च का पाउडर डाला है क्रश करके, और इसको अच्छी तरह से हल्के हाथों से मिलाएंगे, जिससे ये चावल खिले खिले रहें। और यहाँ मैं गार्निश के लिए धनिया पत्ता का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप प्याज लहसुन खाते हैं तो ग्रीन प्याज का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये मेरा खिला खिला schezwan Fry Rice तैयार हो गया है। और शेजवान चटनी की रेसिपी आपको मेरे वीडियो में मिल जाएंगी। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। ओम शांति।